हाय दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम, कैसे आप लोग? मेरा नबील है। एप्पल ने रिलीज किया iOS 18 developer beta 3 का एक और वर्जन, यानी कि री रिलीज किया है इसको, फिर से इसको रिलीज किया। क्यों ऐसा किया है वो मैं आपको अभी समझाने वाला हूँ। इसके बाद एक और वीडियो आने वाली है, उसको भी देख लेना, क्योंकि आप में से बहुत लोग इंतजार कर रहे थे पब्लिक बेटा का, तो पब्लिक बेटा के ऊपर ही मैं वीडियो जो है एक और बनाने वाला हूँ, उसको भी जरूर चेकआउट करना है। इसके बाद iOS 18 developer beta 3 का री रिलीज, ये जो है एक छोटा सा अपडेट है, 360.7 MB का अपडेट है, काफी छोटा है, क्यों है आगे आपको समझ में आएगा। अपडेट से पहले 18.0 ही था, क्योंकि 18.0 ही चल रहा है जब तक कि स्टेबल वर्जन नहीं आता। इसके अंदर अगर आप देखेंगे अपडेट से पहले का अवेलेबल फ्री स्पेस 568.71 GB था, अभी बड़ा है कि घटा है वो देखेंगे। अपडेट से पहले का जो बिल्ड नंबर था उसके एंड में F था और ये बिल्ड नंबर आपके सामने है। और अपडेट से पहले का जो मोडेम फर्मवेयर था वो था 2.14.01। अपडेट के बाद भी 18.0 ही रहने वाला है, लेकिन अपडेट के बाद जो है यहाँ पे अवेलेबल फ्री स्पेस तकरीबन 3 जीबी से बढ़ गई है। तो ऐसा बढ़ना घटना चलते रहता है, थोड़ा बहुत कम हो थोड़ा बहुत बढ़े तो हमको कोई फर्क पड़ता नहीं है। यहाँ पे जो बिल्ड नंबर है अपडेट के बाद का वो आप देखेंगे तो इसके एंड में आया आ चुका है। अब यहाँ पे ये जो अपडेट है इसको रिलीज करने का एक पर्पस है, अभी मैं आपको बताता हूँ। ये बिल्ड नंबर को आप ध्यान में रखना, आपको समझ में आ जाएगा। यहाँ पे मोडेम फर्मवेयर जो है इसमें कोई भी आपको डिफरेंस नजर नहीं आएगा। तो यहाँ पे जो पर्पस है iOS 18 developer beta 3 को रिलीज करने का वो है कि iOS 18 का पब्लिक बेटा 1 जो है एप्पल ने रिलीज कर दिया है और वो आपको देखने मिल जाएगा आपके फोन में अगर आप एनरोल करते हो पब्लिक बेटा के लिए। तो, तो ये जो है मेरे दूसरे iPhone पे आपको नजर आ रहा है, ये पब्लिक बेटा है, यहाँ पे लिखा हुआ भी पब्लिक बेटा। तो ये जो है सात जीबी का है। ये अपडेट आपको करना है नहीं करना ये अगले वीडियो में आपको बताने वाला हूँ। लेकिन इस अपडेट का और इस अपडेट का बिल्ड नंबर सेम रहेगा, इस वजह से यहाँ पे ये री रिलीज किया, लेकिन छोटे मोटे चेंजेस के साथ। वो चेंजेस क्या है आइए एक एक करके मैं आपको बता देता हूँ। इससे पहले वाला जो बेटा वर्जन था, यही बेटा 3 का जो इससे पहले वाली रिलीज थी, दूसरा बिल्ड नंबर था, उसके अंदर ये इमोजीज में अगर आप जाते तो यहाँ पे एक स्टिकर वाला एक कीबोर्ड आपको देखने मिल जाता, वो अब यहाँ से गायब है। स्टिकर्स को आप एक ही लाइन में जो है अब नहीं लगा सकते, एक के बाद एक अगर आप लगाने जाएंगे तो यहाँ पे वो उसको रिप्लेस करने के लिए बोलेगा। तो ये एक इशू है, इस बात का ध्यान रख लेना, इस तरीके से रिप्लेस होगा। पहले वाले जो अपडेट में क्या था, एक ही लाइन में आप सारे स्टिकर एक साथ लगा पा रहे थे, तो ये जो है यहाँ पे कुछ चेंज किया, मतलब एप्पल रिवर्ट कर दिया है, पुराने कीबोर्ड पे वापस चला गया है। और यहाँ से भी अगर मैं स्टिकर लगाने की कोशिश करूं तो यहाँ पे मैं आपको लगा के दिखाता हूँ एक स्टिकर, और उसके बाद दूसरा लगाऊंगा तो यहाँ पे ये रिप्लेस होता चला जाएगा इस तरीके से, और ये स्टिकर जो है एक लाइन में नहीं आएंगे। तो ये चीज यहाँ पे एप्पल ने वापस पहले जैसी कर दिया है। सेटिंग्स के अंदर अगर आप जाते हो वॉइस मेमो की सेटिंग्स के अंदर, तो यहाँ पे आपको स्टीरियो रिकॉर्डिंग का ऑप्शन देखने मिलता है। तो वॉइस मेमो जो रिकॉर्ड करते हैं हम, उसके अंदर अगर आप चाहते हो स्टीरियो रिकॉर्डिंग हो, मोनो रिकॉर्डिंग ना हो, तो वो चीज आप यहाँ से ऑन कर सकते हो। इसके अलावा गाइस इस वाले अपडेट के अंदर कुछ भी चीज नई नहीं है, बस जो बिल्ड नंबर है उसको मैच करने के लिए एप्पल ने यहाँ पे ये वाला अपडेट पुश किया है, यही पर्पस है इस अपडेट का। अब इस अपडेट में क्या कुछ Bugs एप्पल ने फिक्स किया है वो हम थोड़ा बात कर लेते हैं उसके बारे में। तो होम स्क्रीन कस्टमाइजेशन ये पहले के मुकाबले थोड़ा सा बेटर तरीके से आपको काम करता नजर आएगा। अगर आप यहाँ पे जो लाइट मोड है, डार्क मोड है आइकन्स का, वो चेंज करना चाहते हैं तो वो चेंज करेंगे तो थोड़ा बेटर तरीके से काम करेगा। अगर आप टिंट का इस्तेमाल करना चाहते हैं तो वो भी यहाँ पे आप देख सकते हैं थोड़ा बेटर तरीके से काम करेगा। और अगर आप वॉलपेपर को डार्क या लाइट करते हैं तो वो भी थोड़ा सा अच्छे तरीके से काम करेगा, ज्यादा स्टेबल है। वैसे मुझे यहाँ पे डार्क पसंद है, आपको कौन सा वाला पसंद है मुझे कमेंट करके बताना। डार्क वॉलपेपर की जगह लाइट वॉलपेपर प्रेफर करता हूँ, लेकिन डार्क आइकन्स जो है लाइट आइकन्स की जगह मैं प्रेफर करता हूँ, थोड़ा बेटर काम करता है पहले के मुकाबले। स्पॉटलाइट सर्च का अगर आप इस्तेमाल करते हैं तो ये भी जो है थोड़ा सा आपको बेटर तरीके से काम करती नजर आएगी, इसमें ग्लिचेस थोड़े कम नजर आएंगे, ये भी फिक्स किया एप्पल ने। स्क्रीन टाइम का प्रॉब्लम फिक्स किया है नहीं किया है ये तो हमको चेक करना पड़ेगा। तो यहाँ पे चलते हैं स्क्रीन टाइम में, और स्क्रीन टाइम के अंदर अभी भी मैं एंटर नहीं कर पा रहा हूँ। तो स्क्रीन टाइम का इशू जो है अभी यहाँ पे देखिए स्क्रीन जो है ये फ्रीज हो गई। अगर फिर से सेटिंग खोलूंगा अभी भी ये फ्रोजन ही नजर आएगा। इसको मुझे इस तरीके से किल करना पड़ेगा जब जाके ये सेटिंग जो है प्रॉपर्ली वर्क करेगी। वो भी इसके अंदर आपको एक लैग देखने मिलेगा जब सेटिंग आप किल करने के बाद खोलते हैं तो। देखिए इतने देर के बाद आया और यहाँ पे अब मैं सेटिंग्स को एक्सेस कर सकता हूँ। तो ये बग अभी भी मौजूद है। लाउड स्पीकर का जो बग था, लाउड स्पीकर का जो प्रॉब्लम था वो मैंने आपको बताया, वो भी अब भी मौजूद है। जो मैंने पहले बताया था आपको कि कोई भी वीडियो प्ले करते हैं तो कभी-कभी यहाँ पे ये जो वॉल्यूम है ये काम ही करना बंद कर जाता है। तो ये एक प्रॉब्लम था जो अभी तक फिक्स नहीं हुआ है। अभी आपको लग रहा है कि अरे काम तो कर रहा है, लेकिन ऐसा होता है कि कभी-कभी ये काम नहीं करता है। लेकिन पहले के मुकाबले उसकी जो फ्रीक्वेंसी है अपीयर होने की, ये प्रॉब्लम की, वो थोड़ी सी कम है। एक और प्रॉब्लम के बारे में आपको बताया था मैंने कि वीडियो जो है वो गैलरी में प्ले नहीं हो रही है जब मैंने अपडेट इंस्टॉल की थी तो, लेकिन अभी वो प्रॉब्लम सॉल्व हो गया है, वीडियो गैलरी में प्ले हो रही है और यहाँ पे इसकी वॉल्यूम भी काम कर रही है। लेकिन अगर वॉल्यूम फोन की जाती है तो फिर इसकी भी चली जाती है। Release notes की अगर बात करें दोस्तों तो यहाँ पे फीडबैक एप्लीकेशन के अंदर कोई भी Release notes इसके आपको देखने को फिलहाल तो नहीं मिलेंगे, अभी तक एप्पल ने अपडेट नहीं किया है इसको, लेकिन एप्पल की वेबसाइट पे आपको इसके रिलीज नोट जो है देखने मिल जाएंगे। और यहाँ पे बहुत लंबी लिस्ट है, बहुत सारी चीजें हैं जो एप्पल ने यहाँ पे रिजॉल्व किया है, मोर देन हंड्रेड है, शायद डेढ़ सौ होंगे। लेकिन यहाँ पे जो चीजें रिजॉल्व होती जा रही है वो रिजॉल्व होती जा रही है, लेकिन नए Bugs भी आते जा रहे हैं, जैसे मैंने आपको कुछ बताया। तो इस बात का ध्यान रख लेना। जैसे यहाँ पे देखिए ये ट्रांसलेशन से रिलेटेड एक प्रॉब्लम जो है यहाँ पे रिजॉल्व किया, एप्पल ने फिक्स किया है, तो वो यहाँ पे जो है इशू सॉल्व हुआ है। फिर यहाँ पे अगर हम देखें थोड़ा ऊपर जाके वॉइस ओवर से रिलेटेड एक प्रॉब्लम सॉल्व है, लेकिन बहुत सारे प्रॉब्लम जो है अभी भी यहाँ पे मौजूद है और ये प्रॉब्लम्स आपको फेस करने पड़ सकते हैं। तो अपडेट करने के टाइम पे इस बात का ध्यान रखना पड़ेगा कि ऐसा कोई सीरियस इशू नहीं है, लेकिन छोटे मोटे इश्यूज जरूर आपको देखने मिलेंगे। Storage और network की बात करें तो यहाँ पे network में आज मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं आया, मैंने इसको रात में ही इंस्टॉल कर लिया था, सारी चीजें प्रॉपर्ली काम कर रही है। सैटेलाइट बहुत लोग बोल रहे थे कि भाई नजर आ रहा है यहाँ पे सैटेलाइट वर्क नहीं कर रहा है, यहाँ पे इंडिया में तो एटलीस्ट वर्क नहीं कर रहा है, यूएस वगैरह का मुझे पता नहीं, वहाँ पे मे बी करता होगा नहीं करता होगा। अगर आपको यूएस से देख रहे हैं हमारी वीडियो तो आप कमेंट करके बता सकते हैं कि यहाँ पे ये वर्क कर रहा है कि नहीं। इंडिया में तो वर्क नहीं कर रहा, इंडिया के लिए वो अवेलेबल है भी नहीं फीचर फिलहाल। network तो है यहाँ पे ठीक, कोई प्रॉब्लम नहीं है इसमें, क्योंकि पिछले अपडेट में भी सेम modem फर्मवेयर था। रही बात Storage की तो यहाँ पे iPhone Storage में चलते हैं एक बार और इसको भी देख लेते हैं क्योंकि Storage थोड़ा सा बढ़ गया हमारा, तो अच्छी बात है। सिस्टम देखिए एकदम नॉर्मल है, वन पॉइंट जीरो सेवन जीबी। ये मेरा प्राइमरी फोन है, बहुत ज्यादा यूज करता हूँ इसको, लेकिन इसमें कोई दिक्कत मुझे नहीं आ रही। तो Storage और network का कोई आपको इशू नहीं आएगा। रही बात Battery की, तो battery हेल्थ भी बताऊंगा, थोड़ी सी battery life भी आपको बताऊंगा, क्योंकि इस बार मैं बता पा रहा हूं क्योंकि जो बेटा थ्री था इसके पहले वाला, उसके अंदर जो battery life मुझे मिली है वो मैं टेस्ट कर ही रहा था और Re-release हो गया ये, तो मैंने उसका थोड़ा सा स्क्रीनशॉट लेकर रखा है। यहाँ पे देख सकते हैं मैक्सिमम कैपेसिटी battery हेल्थ की नाइन्टी टू परसेंट है, यानी कि इस अपडेट और पिछले अपडेट के बीच में जितना भी मैंने फोन को यूज किया उसमें battery हेल्थ नहीं गिरी एक परसेंट।
भी, और ये अपडेट करने के बाद भी Battery हेल्थ नहीं गिरी। तो Battery हेल्थ वाला इशू थोड़ा थोड़ा सॉल्व होता नजर आ रहा है। फिलहाल 92 पे स्टेबल है, आगे देखते क्या होता है क्या नहीं होता है। लास्ट 10 डेज में चलता हूं मैं Battery life दिखाने के लिए आपको, और यहाँ पे मंडे की Battery life दिखाता हूँ। मंडे को रात में, यानी कि संडे की रात जब खत्म हो जाती है, मंडे लग जाता है, 12 बजे मैंने चार्जिंग पे इसको हटा दिया था, तो मंडे पूरा दिन मैंने इसको इस्तेमाल किया और थ्री आवर्स इलेवन मिनट का स्क्रीन एक्टिव टाइम मुझे मिला है। बाकी फोन जो है ट्वेंटी परसेंट पे आ गई थी इसकी Battery life. और यहाँ पे ये स्क्रीनशॉट देख लीजिए, ये स्क्रीनशॉट मैंने लिया था थ्री आवर्स इलेवन मिनट्स का स्क्रीन एक्टिव टाइम मंडे को। यहाँ पे मैंने बहुत सारी चीजें इस्तेमाल किया, लेकिन ऐसे भी नहीं कि बहुत ज्यादा एक्सट्रीम हैवी यूज, बट अच्छा खासा यूज था, ट्वेंटी परसेंट पे आ गया था। तो इसके बाद एक घंटे का मुश्किल से और स्क्रीन टाइम पकड़ लीजिए आप, स्क्रीन ऑन टाइम, और चार घंटे का total screen on time expect आप कर सकते हैं फिलहाल ये अपडेट पे, जो कि 15 प्रो मैक्स के लिए बहुत कम है। 15 प्रो मैक्स दे रहा था आराम से छह, साढ़े छह, सात घंटे का स्क्रीन एक्टिव टाइम iOS 17 के ऊपर। तो बेटा वर्जन के अंदर iOS 18 के Battery life तो बिल्कुल आपकी इफेक्ट होने वाली है, Battery हेल्थ भी गिरेगी। जनरल Performance अच्छा है दोस्तों, उसके बारे में मैं कुछ ज्यादा बोलने के लिए मेरे पास है नहीं। सारे एप्लीकेशन सारी चीजें प्रॉपर्ली काम करी तो इसमें कोई दिक्कत आ नहीं रही, कोई क्रैशिंग वगैरह देखने नहीं मिल रही। लेकिन मैं आपको benchmarks दिखा देता हूँ, इससे हमको पता चल जाएगा कि स्कोर बढ़ा है घटा है। तो यहाँ पे देखिए पिछला स्कोर था two eight two zero six nine four five single और मल्टी कोर का, जो ऑलरेडी कम था अगर हम बीटा वन से कंपेयर करें तो। देखिए यहाँ पे सेवन टू नाइन सेवन था मल्टी कोर का स्कोर, और iOS 17 में तो सेवन थ्री के ऊपर था, लेकिन अभी देखिए और कम हो गया है सिक्स एट सेवन फाइव। तो यहाँ पे हीटिंग इशू को कंट्रोल करने के लिए मे बी एप्पल जो है ये चीज कर रहा है। और यहाँ पे मल्टी कोर का स्कोर सीपीयू का हर अपडेट के साथ गिरता चला जा रहा है, इस बात का ध्यान आप रखना जरूर। जीपीयू का स्कोर लेकिन यहाँ पे गिर रहा नहीं है, इनफैक्ट बढ़ रहा है, twenty seven thousand eight thirty three हो गया अभी। यहाँ पे आप देखेंगे तो ये ऑन द हायर साइड पे है, तो जीपीयू वाले मामले में आपको दिक्कत नहीं आएगी गेमिंग वगैरह में, लेकिन सीपीयू का मल्टी कोर का स्कोर जो है वो डेफिनेटली एप्पल ने कम कर दिया है पिछले अपडेट्स के मुकाबले, इनफैक्ट iOS 17 के मुकाबले काफी हद तक कम कर दिया है। अब मुद्दे की बात आपको बता देता हूं, क्या iOS 18 का बेटा 3 आपको अपडेट करना चाहिए? डेवलपर बेटा की मैं बात कर रहा हूं, तो अपडेट आप कर सकते हो अगर आप डेवलपर बेटा पे ऑलरेडी हो। अगर आपको पब्लिक बेटा पे जाना है तो इस वाले को अपडेट मत करना। पब्लिक बेटा पे कैसे जाना है आपको अब अगला वीडियो देख लेना मेरा, उसमें पब्लिक बेटा कैसे इंस्टॉल करना है, क्या कुछ आपको प्रिकॉशंस लेने हैं, वो सारी चीजें आपको डिटेल में समझाता हूं। और डेवलपर बेटा से पब्लिक बेटा पे कैसे जाना है वो भी आपको समझाता हूं। उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको आज का वीडियो पसंद आएगा। पसंद वीडियो को लाइक शेयर जरूर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Good bye.